हेलो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि mp board ने 2020-21 के एग्ज़ाम के लिए टेंथ मैथ से क्या-क्या पोर्शन डिलीट किया है। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर ये पीडीएफ है, ये mp board की वेबसाइट पर भी अपलोड है कि क्या-क्या डिलीट किया है, पर इसको समझने में स्टूडेंट्स को कुछ दिक्कत आ रही है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो देखिए, अपन सबसे पहले आते हैं चैप्टर नंबर वन, जो कि ये वास्तविक संख्या है, रियल नंबर, उससे यूक्लिड डिवीज़न लेमा यानी यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका को हटा दिया गया है, यानी इससे हटाया गया है आपकी एक्सरसाइज 1.1 को। ठीक है, 1.1 को हटा दिया गया है इसमें से। अब अपन बात करें चैप्टर नंबर टू, जो कि पॉलिनोमियल है यानी बहुपद, इससे हटाया गया है 2.3, यानी कि जो डिवीज़न एल्गोरिदम होती है, जो विभाजन, अ, की जो होती है बेसिक थ्योरम, उसके हिसाब पर मतलब अपन जो भाग देते हैं, भाग देने वाले हैं फैक्टर्स, यहाँ पे अपने जो पॉलिनोमियल्स को भाग देते हैं, वो चीज़ हटा दी गई है। ठीक है, इसके बाद अपन आते हैं चैप्टर नंबर थ्री पर, pair of linear equation in two variable, यानी कि दो चरों वाले जो रैखिक समीकरण होते हैं उनको हल करने की जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है यानी वज्र गुणनखंड विधि, उसको हटा दिया गया है, यानी 3.5 हटाया गया है। चैप्टर नंबर फोर जो कि एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन यानी वर्ग समीकरण, उससे सिचुएशनल प्रॉब्लम है, मतलब जो बर्ड प्रॉब्लम आती है, जो आपको स्टोरी प्रॉब्लम्स आती है और उनसे हमें वर्ग समीकरण बना के हल करना रहता है, वो हटा दिया गया है। चैप्टर नंबर फाइव की अगर हम बात करें यानी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है ना, उसमें से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी समांतर श्रेणी वाला जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर फिफ्थ, उससे हटाया गया है application in solving daily life problem based on the sum to n problem, यानी कि, अ, जो एन पदों का योग होता है, है ना, उससे संबंधित जो क्वेश्चंस थे आपके, ये थे आपके 5.3 के, वो हटाया गया है। चलिए अब हम आते हैं सिक्स चैप्टर पे यानी ट्रायंगल्स पे, ठीक है, यानी त्रिभुज पे। तो इसमें से कुछ खास तो नहीं हटा, लेकिन जो कुछ ये जो थ्योरम है सामने लिखी हुई है आपके, यानी थ्योरम नंबर अगर बुक में देखें तो 6.6 और 6.9 है ना, प्रमेय 6.6 और प्रमेय 6.9 को प्रूफ करना है, इनको जो सिद्ध करना है वो हटा दिया गया है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं पेज नंबर 141 और 146 पे इंग्लिश मीडियम की बुक पे। अब अगर आप देखें चैप्टर नंबर सेवन है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, है ना। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में से हटाया गया है एरिया ऑफ ट्रायंगल, यानी जो त्रिभुज के क्षेत्रफल निकालने वाले क्वेश्चन हैं, ठीक है। ये है 7.3 इंग्लिश मीडियम का पेज नंबर 170, ठीक है, इसको हटा दिया गया है। ये आप क्वेश्चन जो है इनके वो पेपर में नहीं पूछे जाएंगे। चैप्टर नंबर जो एट है इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, है ना, त्रिकोणमिति, इसमें आपका हटा दिया गया है जो कॉम्प्लीमेंट्री यानी पूरक कोण वाले हैं, ठीक है, उनको हटा दिया गया है, यानी 8.3 को हटा दिया गया है, ठीक है। अब अपन आते हैं chapter number nine, some application on trigonometry, है ना, मतलब त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, ठीक है। तो इसमें से कुछ भी नहीं हटाया गया है। इसमें से ये देखिए आप देख सकते हैं नो डिलीटेशन, ठीक है। अब अपन देखते हैं chapter number ten. Chapter number ten है सर्कल्स। तो सर्कल्स में से भी आप देख सकते हैं नो डिलीटेशन, सर्कल में से भी कुछ नहीं हटाया गया, यानी जो चैप्टर नंबर दस है व्रत, उसमें से कुछ नहीं हटाया गया है। फिर जो चैप्टर नंबर ग्यारह है कंस्ट्रक्शन यानी कि रचनाएं, उनमें से construction of triangle similar to a given triangle, यानी एक त्रिभुज के समरूप दूसरा त्रिभुज बनाना, ये वाला भाग हटा दिया गया है। ये मिलेगा आपको ग्यारह दशमलव एक में, मतलब ग्यारह दशमलव एक लगभग लगभग हटा दी गई है। अब अपन बात करें चेप ये area of area related to circle, ठीक है, यानी कि वृत्त से जुड़े क्षेत्रफल, तो उसमें जिसमें सेंट्रल एंगल 120 डिग्री आता है, है ना। देखिए इसमें कुछ क्वेश्चन मिलेंगे जिसमें केंद्रीय कोण 120 डिग्री है, वो वाले क्वेश्चन केवल हटाए गए हैं। अब देखिए अपन बात करते हैं चैप्टर नंबर 13 की। तो चैप्टर नंबर जो 13 है वो है सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, है ना। तो सरफेस एरिया और वॉल्यूम में फ्रस्टम ऑफ कोन यानी शंकु का छिन्नक, इससे जुड़े क्वेश्चंस हटा दिए गए हैं। ये है आपका 13.4 यानी 13.4 को हटा दिया गया है। अब अपन बात करें चैप्टर नंबर 14 जो कि स्टैटिक्स है, यानी सांख्यिकी, तो इसमें से हटाया गया है स्टेप डेविएशन मेथड, यानी जो अपन माध्य निकालते हैं उसकी पद विचलन विधि, ठीक है, उसको हटा दिया गया है। और क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी ग्राफ है, है ना, मतलब संचय आवृत्ति वक्र जो है 14.4 वो हटा दिया गया है। इसके बाद फिर जो चैप्टर नंबर 15 है प्रोबेबिलिटी, उसमें से कुछ भी नहीं हटा है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को अब समझने में आसानी होगी कि mp board ने 2020 और 21 के एग्ज़ाम के लिए क्या चीज़ें हटाई हैं। ये जो सब मैंने बताई हैं उनको नहीं पढ़ना है, वो एग्ज़ाम में नहीं आएंगी। इसके अलावा जो बचता है वही सब आपका एग्ज़ाम का सिलेबस है। अगर आपको ये वीडियो समझ में आया हो और आप इसी तरह से आगे अपडेशन चाहते हैं mp board से जुड़े हुए, तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो के बारे में भी और जो भी नई mp board की जानकारियाँ हैं वो मिलते रहें।